स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। फिटर ट्रेड थ्योरी में आज हम लोग करेंगे सीबीटी एग्जाम क्वेश्चंस का Part 18. इसके पहले कि अगर आपने 17 पार्ट्स नहीं देखे हैं एंड आप अच्छी तैयारी करना चाहते हैं आईटीआई के सीबीटी एग्जामिनेशन की या अन्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम की, तो आप प्रीवियस 17 पार्ट की प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पर मिल जाएगी, वहाँ से देख सकते हैं। साथ में आपको एम्प्लॉयबिलिटी स्किल वर्कशॉप कैलकुलेशन की भी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, ड्राइंग की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उसकी भी आप स्टडी कर सकते हैं। एंड अगर आप फर्स्ट ईयर में हैं और ये जितने पार्ट्स यहाँ पे हम फर्स्ट ईयर का आपका करा रहे हैं, इसके बाद 2 या 3 पार्ट और रहेगा, इसको अगर आप देख लेते हैं तो आप सीबीटी एग्जामिनेशन में 100% तक भी स्कोर कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके इस तरह से बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा एंड साथ में वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। बिना आपके लाइक के वीडियो आगे ट्रेंड नहीं कर सकती यूट्यूब पे। एंड एक चीज़ आपको हम बता दें, यहाँ पे हम लोग करेंगे 151 से लेके 175 तक के क्वेश्चन, टोटल 25 क्वेश्चन करेंगे। लेकिन ये 25 क्वेश्चन सिर्फ नंबर हैं 25 क्वेश्चन के। हम आपको गारंटी देते हैं कि इन 25 क्वेश्चन को अगर आप यहाँ पढ़ रहे हैं एंड जिस तरीके से हम एक एक क्वेश्चन को समझाएंगे, उसके डिटेल में जाएंगे हर ऑप्शन के, तो ये 25 क्वेश्चन आपके 50 क्वेश्चन से भी ज़्यादा बराबर के होंगे। आपको 50 क्वेश्चन से ज़्यादा की यहाँ नॉलेज मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ सिर्फ क्वेश्चन आंसर नहीं करेंगे। थोड़ा सा वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन आप यहाँ से ऐसा नॉलेज लेके जाएंगे कि आप सिर्फ सीबीटी एग्जाम नहीं, आने वाले टाइम में और कोई एग्जाम की तैयारी करेंगे उसमें भी आप इस मतलब ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो यहाँ पे बात करें क्वेश्चन नंबर 151 है, which part indicates the reading of dial test indicator या इंडिकेट्स। डायल टेस्ट जो है उसकी रीडिंग किस हिस्से से प्राप्त होती है हमें, स्टेम से, एनविल से, पॉइंटर से या प्लंजर से। तो ध्यान दीजिए जो पॉइंटर होता है इससे हमें रीडिंग प्राप्त होती कैसे, अब यहाँ पे देखते हैं। जैसे ये है आपका डायल टेस्ट इंडिकेटर। क्या है dial test indicator? Previous part में भी इसके बारे में बात हुई है। इसके क्या क्या पार्ट्स होते हैं, जैसे आप यहाँ देखेंगे नीचे कॉन्टैक्ट पॉइंट होता है, फिर आपका ये प्लंजर होता है जो कि आगे पीछे होता है, तो रैक एंड पिनियन के सहारे आपका ये मूव करता है, जो कि पॉइंटर है जो रीडिंग को इंडिकेट करता है, जो आपका रीडिंग यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। एंड इसका ये स्टेम होता है जिसमें प्लम्बर मूव करता है, प्लंजर आपका मूव, मूव करता है। ये आपका डस्ट कैप यहाँ पे लगा होता है, ये आपका यहाँ पे बेजल क्लैंप लगा होता है जिससे आप इसको लॉक कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पे फाइनल बात करें कि रीडिंग आपको किससे मिलती है, देखिए मूवमेंट तो प्लंजर करता है, प्लंजर के मूवमेंट से अंदर क्या लगे होते हैं, यहाँ पे रैक एंड पिनियन लगा होता है। रैक आपको पता है इस तरह का लंबा गियर होता है, ठीक, इसके ऊपर एक छोटा गियर होता है जिसे हम लोग पिनियन कहते हैं, ठीक। तो प्लंजर आगे पीछे मूव किया, यानी आगे पीछे मूव किया, ये रैक हो गया आपका। तो इस पर ये पिनियन मूव करता है एंड इस पिनियन से जुड़ा होता है आपका पॉइंटर, ये पॉइंटर मूव करता है तो आपको रीडिंग यहाँ पे मिलती है, ठीक है। इसकी बहुत माइनर मूवमेंट में इसका ज़्यादा मूवमेंट होता है एंड आपको वो माइनर जो सरफेस पे मान लीजिए कोई इरेगुलरिटीज़ है वो आपको यहाँ डिफ्लेक्शन से पता चल जाती है, ठीक है। तो यही होता है डायल टेस्ट इंडिकेटर का यहाँ पे काम। तो इसके दो तीन चार चीज़ें आपको यहाँ पता चली। इसका सिद्धांत क्या होता है, तो सिद्धांत आपका क्या होता है, रैक एंड पिनियन के सिद्धांत पे काम करता है। बट उसी जगह अगर आपका ये प्लंजर टाइप का डायल टेस्ट इंडिकेटर ना होता, कैसा होता, लीवर टाइप का होता, तो वो किस पे काम करता, तो लीवर एंड स्क्रॉल के सिद्धांत पे काम करता। उसके बारे में भी आगे बात करेंगे। Dial test indicator lever type भी होते हैं एंड प्लंजर टाइप भी होते हैं यहाँ पे।
आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ अगर स्टेम की बात करें, एनविल की बात करें या प्लंजर की बात करें, प्लंजर का काम क्या है, मूव करना, ठीक है, जिससे हमें रीडिंग मिलती है इस पर, ठीक। तो ये सारी चीज़ें। एंड एनविल का काम क्या है, एनविल यही इसी कॉन्टैक्ट पॉइंट को ही कई बार एनविल कहते हैं, इसका काम है यही आपका कॉन्टैक्ट सरफेस रहता है, ठीक है। स्टेम क्या है, प्लंजर के सीधे मूवमेंट को यहाँ पे गाइड करता है, ठीक। इतने सारे यहाँ पे काम हो गए। अब आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ पे what the name of operation. अब इस ऑपरेशन को आपने देख लिया, इसका आपको नाम बताना है क्या है। प्रीवियस पार्ट में हम लोगों ने बात की थी स्क्रैपर की, तो ये क्या है, यहाँ स्क्रैपर हाथ में इसने पकड़ा हुआ है एंड कोई चीज़ खुरचा जा रहा है स्क्रैपर से। कैसा स्क्रैपर है ये, फ्लैट स्क्रैपर है। तो ये क्या हो रहा है, यहाँ पे प्रक्रिया हो रही है स्क्रैपिंग की। अब इसी जगह हाथ में अगर इनके यहाँ पे फाइल पकड़ी गई होती, ठीक है, फाइल होती तो क्या हो जाती, फाइलिंग हो जाती। यही अगर हैंड ड्रिल या ड्रिलिंग होता तो ड्रिलिंग ऑपरेशन हो जाता। इसी में अगर यहाँ पे चीजल पकड़ा गया होता एंड यहाँ पे हैमर से इम्पैक्ट मारा जा रहा होता तो ये चीजलिंग प्रोसेस हो जाता आपका, ठीक है। तो फिलहाल ये क्या है, यहाँ पे स्क्रैपिंग है। स्क्रैपर भी कई तरह के होते हैं, फ्लैट स्क्रैपर होता है, ठीक है, बुल नोज स्क्रैपर होता है, ट्रायंगुलर स्क्रैपर होता है, हाफ राउंड स्क्रैपर होता है, जिसके बारे में प्रीवियस भी हम लोगों ने पढ़ा है, आगे भी हम लोग देखेंगे अभी। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, which scraper is used to scrape the centre portion of large flat surface. बड़ी सपाट सतह के मध्य भाग को खुरचने के लिए किस खुरचनी का प्रयोग किया जाता है। देखिए यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इन चारों स्क्रैपर के बारे में डिटेल में जानेंगे। जैसे अगर बात करें फ्लैट स्क्रैपर की, तो कोई बड़ी सतह उसको आपको खुरचना है तो यहाँ पे हम लोग फ्लैट स्क्रैपर का प्रयोग करेंगे, ठीक। अगला यहाँ पे आता है फ्लैट स्क्रैपर होता कैसा है। फ्लैट स्क्रैपर जैसा अभी फिगर में देखा हम लोगों ने, कुछ इस तरह का आपका फ्लैट स्क्रैपर रहता है एंड इसमें आपके हैंडल बने होते हैं, ठीक है। ये हो गया आपका फ्लैट स्क्रैपर। अगला यहाँ पे आ रहा है हुक स्क्रैपर। तो हुक, हुक स्क्रैपर आपका कुछ इस तरह होता है ना कि यहाँ पे इस तरह से मुड़ा रहता है, ठीक है, फ्रंट वाला पोर्शन इसका ऐसा मुड़ा रहता है एंड फिर इसमें भी आपका फिर यहाँ पे हैंडल लगा होता है। अच्छा, जब फ्लैट स्क्रैपर से हम क्या करते हैं, तो क्या करते हैं, पुश स्क्रैपर होता है, पुश करते हैं इससे किसी सरफेस को तो स्क्रैपिंग आपकी होती है। लेकिन जब इसमें मुड़ा वाला पोर्शन, इसमें हम लोग पुल करते हैं, अपनी तरफ खींचते हैं, तब स्क्रैपिंग होती है। तो किसी अगर बड़े सरफेस पे किसी मध्य भाग में कोई पोर्शन आपको स्क्रैप करना है, स्क्रैपिंग करनी, खुरचना है, तो वहाँ पे हम लोग हुक स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं, इस वाले स्क्रैपर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अब अगर बात करें ट्रायंगुलर स्क्रैपर की, तो ये कोई होल हो गया, ठीक है, कोई कौन, एक एंगल पे कोई चीज़ हो गया, वहाँ पे कोई चीज़ है, ठीक है, बर्स हैं या ऐसा कुछ स्क्रैप करना है आपको कोई एक्स्ट्रा मटेरियल, तो उसे हुक स्क्रैप, ट्रायंगुलर स्क्रैपर से हम लोग खुरचते हैं। एंड अगर बात करें बुल नोज स्क्रैपर की, तो बुल नोज स्क्रैपर जैसा एक बुल मीन्स क्या होता है, सांड होता है, बैल होता है, तो बुल नोज स्क्रैपर ना कुछ उसी तरह जैसे उसका नोज होता है ना बैल का, उस तरह सा कुछ यहाँ पे रहता है ऐसे फूला हुआ। एंड इससे हम लोग जो बियरिंग सरफेस वगैरह रहती है उसकी स्क्रैपिंग में इसका प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे आपको ये चारों स्क्रैपर के काम पता चल गए। अब किसी एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चन आए तो आप आसानी से कर पाएंगे।
अब यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है 154 number, what the name of the instrument. इस इंस्ट्रूमेंट का आपको नाम बताना है। देखने में आपको कैसा लग रहा है, माइक्रोमीटर, लेकिन सिर्फ माइक्रोमीटर नहीं है ये। ये क्या है, यहाँ पे आपको क्या दिख रही है, स्क्रू थ्रेड भी दिख रही, तो ये क्या हो गया आपका स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर। ये स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर है। इसका एक्चुअली में जो आपका थ्रेड होता है ना, थ्रेड आपने देखा इस तरह से रहता है, ठीक है, ये आपका थ्रेड होता है। तो इसका जो पिच सर्किल डायमीटर, पी आपका पिच डायमीटर होता है, ठीक है, जिसे एक इमेजिनरी डायमीटर ही होता है, तो जो पिच डायमीटर होता है, इफेक्टिव डायमीटर होता है थ्रेड का, उसे मेजरमेंट करने के लिए स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर का प्रयोग यहाँ पे किया जाता है, ठीक है। इसमें आप देखिए फ्लैट सरफेस नहीं, इसका जो यहाँ पे बना हुआ है एनविल एंड ये सब, इसमें क्या है, फ्लैट नहीं है। अगर यही फ्लैट सरफेस वाला माइक्रोमीटर होता तो ये क्या हो जाता, फिर ये आपका आउटसाइड माइक्रोमीटर एक नॉर्मल माइक्रोमीटर हो जाता, जिससे हम लोग किसी चीज़ का डायमीटर वगैरह मेज़र करते हैं, तब आपका ये ऑप्शन हो जाता। स्क्रू पिच गेज से हम लोग क्या मेज़र करते हैं, मान लीजिए थ्रेड है, इसका पिच कितना है, मान लीजिए point three five M M है, तो इसका ऐसे पत्ती पत्ती टाइप का आता है ना, इस तरह से जो पत्ती इस पर बैठाएंगे, जो फिट बैठ जाती है उस पत्ती पे जो लिखा रहता है वो हम मान लेते हैं इस थ्रेड की वही पिच है, ठीक है। ये काम होता है आपका स्क्रू पिच गेज का। तो फिलहाल के लिए अभी ये क्या है, यहाँ पे आपका स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर है, जिससे हम थ्रेड का जो आपका थ्रेड आउटर डाय थ्रेड का जो डायमीटर होता है, पिच डायमीटर होता है, उसे हम यहाँ पे मेज़र कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, which instrument is used to magnify small variation in sizes by means of pointer on a graduated dial. एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा, जो भी आपका फिटर फर्स्ट ईयर का स्पेशली जो सेकेंड सेमेस्टर का पीडीएफ है, अगर आप उसे सेकेंड सेमेस्टर का जो पीडीएफ है उसे आप निमी से डाउनलोड करके या भारत स्किल से डाउनलोड करके पढ़ते हैं तो आप एक बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं, क्योंकि ये मान के चलिए twenty to thirty percent answer आपको उसमें गलत मिल जाएगा। इवन आप ऑप्शंस भी आपको तीसरे चौथे कई यहाँ सेम मिलेंगे एंड आंसर्स तो बिल्कुल गलत मिलेंगे आपको। तो उस चीज़ को थोड़ा अवॉइड कीजिएगा। यहाँ से आप स्टडी कर रहे हैं तो आपको सारी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, जो मैग्नीफाई करता किसको, small variation in sizes by means of pointer on a graduated dial. मतलब ये सिर्फ क्या करता है, उन चीज़ों को मैग्नीफाई कर देता है जो स्मॉल मूवमेंट होता है, लेकिन ऐसी कोई रीडिंग नहीं देता है यहाँ पे ये, ठीक है। जैसे माइक्रोमीटर होता है, वर्नियर कैलिपर्स होता है, आपको एक प्रॉपर रीडिंग देता है ना कि ये इतना साइज का है, ये इतना का है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है डायल टेस्ट इंडिकेटर। अच्छा, डायल टेस्ट इंडिकेटर क्या करता है आपका, आपका इस तरह से डायल टेस्ट इंडिकेटर है, ये स्टेम है, इसमें एक प्लंजर है, ये पॉइंटर है, ठीक, इसमें आपका एक सुई लगा हुआ है, ठीक, इंडिकेटर जिसे हम कहते हैं, पॉइंटर लगा हुआ है। अब आप इसे किसी एक सरफेस पे मान लीजिए चला रहे हैं, अब सरफेस में कुछ इरेगुलरिटीज़ होंगी, जैसी इरेगुलरिटीज़ होंगी क्या होगा, ये प्लंजर थोड़ा थोड़ा मूव करेगा। हो सकता है इरेगुलरिटी आपको आंखों से नहीं दिख रही है, लेकिन इस प्लंजर के थोड़े से मूवमेंट में आपका जो पॉइंटर ना ये डिफ्लेक्ट होगा, ठीक है। अब इधर डिफ्लेक्ट हो रहा है या इधर डिफ्लेक्ट हो रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप समझ जाएंगे प्लंजर अंदर बैठ रहा है या प्लंजर बाहर खींच रहा है, क्योंकि स्प्रिंग पे रहता है ये, ठीक है। तो उससे आपको डिफ्लेक्शन पता चल जाता है। तो यही यहाँ पे ग्रेजुएशन डायल पर क्या होता है, पॉइंटर के द्वारा आपको कोई भी बदलाव जो रहता है उसे यहाँ पे मैग्नीफाई करके दिखा देता है। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका, डायल टेस्ट इंडिकेटर।
इस तरह से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है what the number of fundamental deviation in the B I S system. जो बी I S system है आपका, उसमें आधारभूत डेविएशंस की संख्या क्या है। आधारभूत मतलब होता है फंडामेंटल डेविएशन, ठीक है, मूल डेविएशन जो है उनकी संख्या कितनी है, तो उनकी टोटल संख्या यहाँ पे डेविएशन की कितनी है, 25 है। कितनी है, 25, ठीक है। Upper deviation, lower deviation, actual deviation, इसके बारे में प्रीवियस क्लास में बात हुई थी, इसलिए यहाँ बहुत डिटेल में फिर उसकी चर्चा नहीं करेंगे, आप लोग पीछे से ज़रूर उसे स्टडी कर सकते हैं। अब यहाँ बात करें 25 डेविएशन होते क्या हैं, ये संख्या जो है, तो जो ए टू जेड आपका अल्फ़ाबेट है ना, ए टू जेड, वही आपको यहाँ पे रखे जाते हैं। लेकिन अब आप सोच रहे होंगे ए टू जेड में टोटल 26 लेटर्स हैं, यहाँ तो 25 की बात हो रही, तो क्या हटा इसमें से? तो एक्चुअल में जो हटाया गया है वो टोटल 5 लेटर्स हटाए गए हैं। वो 5 लेटर हैं आपके जे, ठीक है, सॉरी आई, ठीक, एल, ओ, क्यू और डब्लू, ठीक है। इन 5 लेटर्स को क्या किया गया है, हटाया गया है, ठीक। इन जो 5 लेटर्स को हटाया गया है, अब, अब 5 अगर हटा दिए गए तो कितना बचा, 21 बचा। तो 21 में फिर 4 लेटर और ऐड किए गए, वो 4 हैं आपके जे एस, ठीक है, एक और ऐड किया गया आपका Z A, Z B and Z C, ठीक है। तो ये 4 हो गए आपके, 21 4 25, तो यही 25 आपके फंडामेंटल डेविएशंस हैं, जिसमें से I, L, O, Q और डब्लू को हटाया गया। अगर कहीं आपसे पूछा जाता है क्यों हटाया गया, कौन से कौन कौन सी चीज़ों को हटाया गया, किसको ऐड किया गया, तो आप आसानी से बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, how many fundamental tolerance grades are available, कितने आधारभूत टॉलरेंस ग्रेड उपलब्ध हैं? तो टोटल यहाँ पे 18 ग्रेड आपके जो हैं टॉलरेंस के अवेलेबल हैं। वो 18 क्या हैं, प्रीवियस पार्ट में भी बात हुई थी, ठीक है। I T zero one, I T zero one, इसके बाद आपका I T zero, ठीक, इसके बाद आपका I T one से लेके I T sixteen तक, तो कितने हो गए, ये 16 हो गए और ये दो 18 हो गए। ये टोटल 18 टॉलरेंस के ग्रेड जो हैं आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल हैं। एंड जब आप किसी फिट की बात करते हैं, जैसे कोई फिट आपको दी रहती है ना, कई बार आपने देखा होगा तीस एच सेवन इस टाइप का जो लिखा रहता है ना, तो यहाँ पे जो 30 है ये तो आपका बेसिक साइज हो जाता है, ठीक। जो एच है तो होल, जैसे होल के लिए है तो कैपिटल लेटर रहता है, सॉफ्ट के लिए है तो स्मॉल लेटर रहता है, ठीक, वो हो जाता है। एंड यहाँ पे एच जो आपका ये डेविएशन है, ठीक है, जो पीछे हम लोग बात कर रहे थे। एंड सेवन आपका क्या होता है, टॉलरेंस ग्रेड यहाँ पे होता है, I T seven जो है ये आपका टॉलरेंस ग्रेड रहेगा यहाँ पे, ठीक। ये इस तरह से फिट दर्शाई भी जाती हैं, आगे हम लोग बात भी करेंगे। अगला क्वेश्चन है एक सौ अट्ठावन number, which precision instrument is used for comparing and determining the variation in the size of the component.
भागों के अमापों, अमापों का मतलब होता है वही मेजरमेंट, ठीक है, को ज्ञात करने और तुलना करने के लिए कौन से प्रसिद्धता यानी प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग किया जाता है? माइक्रोमीटर का, कंपैरेटर का, डायल टेस्ट इंडिकेटर का या बर्नियर बेवल प्रोटेक्टर का। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है डायल टेस्ट इंडिकेटर का। जो वेरिएशन होता है ना साइज में, उसे हम डायल टेस्ट इंडिकेटर से ही कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे अभी हमने बताया ना, प्लंजर का मूवमेंट जो है आपको यहाँ पे डिफ्लेक्ट होता है, ठीक, किससे, पॉइंटर के थ्रू, जिससे आप बता पाते हैं क्या वेरिएशन यहाँ पे है। उसी यहाँ अगर माइक्रोमीटर की बात करें तो आपको एक्चुअल रीडिंग दे देता है। कंपैरेटर्स होता है किन्हीं चीज़ों को कंपेयर करने के लिए, आप ये कहिए जैसे न्यूमेटिक कंपैरेटर होते हैं, मैकेनिकल कंपैरेटर, इलेक्ट्रॉनिक कंपैरेटर, ये होते हैं कि एक एक्यूरेट साइज है कोई, उससे जो बनने वाला साइज है उसे वहाँ पे कंपेयर किया जा रहा है, हाँ वो सही है या नहीं सही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, what mechanism use in lever type dial test indicator. देखिए प्रीवियस में हम पीछे बात कर ही रहे थे कि लीवर टाइप का जो डायल टेस्ट इंडिकेटर है उसमें कौन सी मैकेनिज्म काम आती है, तो उसमें काम आती है आपकी लीवर एंड स्क्रॉल। पीछे हम लोगों ने बात की थी ना, लीवर एंड स्क्रॉल का मैकेनिज्म होता है। जो रैक एंड पिनियम है ये किस में रहता है, ये डायल टेस्ट इंडिकेटर में रहता है, लेकिन किस टाइप के, प्लंजर वाला जो डायल टेस्ट इंडिकेटर उसमें रहता है। एंड स्क्रू एंड नट की अगर बात करें तो स्क्रू एंड नट का प्रिंसिपल आपका होता है माइक्रोमीटर में। जैसे एक मान लीजिए ये स्क्रू है, ठीक है, इसमें ये नट लगा हुआ है, इसमें थ्रेड बनी होती है एक्सटर्नल, इसमें इंटरनल। अगर इस नट को हम घुमाते हैं तो क्या होता है, ये आगे बढ़ता जाता है थ्रेड के थ्रू, ठीक, उसी सिद्धांत पे आपका माइक्रोमीटर काम करता है, स्क्रू एंड नट पे। रैक एंड पिनियन पे आपका plunger type dial test indicator, lever and scroll पे आपका lever type dial test indicator, and worm and worm wheel का आपने अगर वो चारा काटने की मशीन वगैरह का एग्जाम्पल देखा हो तो वहाँ पे काम आता है आपके। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, which comparator used in mass production. Mass production थोक उत्पादन मतलब होता है मास प्रोडक्शन, एक ही टाइप के ढेर सारे कंपोनेंट एक साथ बन रहे हैं, तो वहाँ पे हम किस तरह के कंपैरेटर का प्रयोग करते हैं, ऑप्टिकल कंपैरेटर का, न्यूमेटिक कंपैरेटर का, इलेक्ट्रॉनिक्स कंपैरेटर का या मैकेनिकल कंपैरेटर का। देखिए जो मैकेनिकल कंपैरेटर होगा वो जनरली कोई भी जो पीस बन रहा है उसके साथ अगर संपर्क में आएगा, कॉन्टैक्ट में आएगा, तभी वो उससे हम आप निकाल सकते हैं, उसका कंपैरिजन कर सकते हैं क्या है क्या नहीं है। तो ये मास प्रोडक्शन में नहीं यूज हो सकता। मास प्रोडक्शन में हम लोग न्यूमेटिक कंपैरेटर का यूज़ करते हैं। न्यूमेटिक मतलब क्या होती है, हवा। हवा में अगर हवा आप प्रेशराइज हवा है तो उसका प्रेशर डिफरेंस क्या आएगा, कितनी उससे वो ट्रैवल कर रही है, क्या प्रेशर है, उसके बेसिस पे आप कंपेयर कर सकते हैं किसी प्रोडक्ट को। तो जो न्यूमेटिक कंपैरेटर होता है ये मास प्रोडक्शन में काफ़ी यूज किया जाता है। कुछ इस तरह का इसका एक डायग्राम होता है, ठीक है। इसमें यहाँ ऑरिफिस होंगे जिससे आप इसकी वेलोसिटी मेज़र कर सकते हैं, ठीक, साथ में मैनोमीटर लगे होंगे जिससे आप प्रेशर मेज़र कर सकते हैं। तो उन सब के बेसिस पे ये इंटरनल डाया, एक्सटर्नल डाया, किसी का साइज, शेप, इन सब चीज़ों को इस न्यूमेटिक कंपैरेटर के थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, मेज़र कर सकते हैं। मतलब ये एक न्यूमेटिक कंपैरेटर मास प्रोडक्शन में इस तरह से काम कर सकता है। इसके बारे में बहुत डिटेल में बात नहीं करेंगे, इन सब पे एक कोशिश हमारी रहेगी कि न्यूमेटिक कंपरेटर हुआ कुछ और जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उन पे डेडिकेटेड आपके लिए एक क्लास बनाने की, जिससे आप उस इक्विपमेंट या इंस्ट्रूमेंट के बारे में पूरा समझ पाएँ, वो भी आपको जल्दी मिलेगी चैनल पे। अगला क्वेश्चन है 161 यहाँ पे, which gauge use to check internal thread of components. भागों की जो अंदर की चूड़ियाँ हैं उसे नापने के लिए हम कौन से गेज का प्रयोग करेंगे। तो अगर बाहर चूड़ी बनी है, ठीक है, इस तरह से बाहर एक्सटर्नल थ्रेड्स हैं, तो इन्हें हम किससे मेज़र कर सकते हैं, तो इन्हें हम रिंग गेज से मेज़र कर लेंगे। रिंग गेज जैसा हमने बताया ना आपको, फिंगर में आप लोग रिंग पहनते हैं तो क्या होगा, ये बाहरी चूड़ी को मेज़र कर पाएगा। लेकिन जहाँ अंदर की चूड़ी की बात आ गई तो वहाँ हमें प्लग गेज यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है, जो अंदर इस तरह जाके मेज़र कर सके। तो यहाँ देखिए प्लग गेज कहाँ पे है, तीसरे ऑप्शन में आपको दिख जाएगा थ्रेड प्लग गेज, ठीक है। तो इसका मेज़रमेंट इससे हम लोग करेंगे, अंदर की चूड़ी नापेंगे। थ्रेड रिंग गेज से क्या करेंगे, बाहर की चूड़ी नापेंगे। टेपर रिंग गेज से जो टेपर चीज़ें होंगी आपकी, टेपर मान लीजिए कोई साफ्ट है, ठीक, टेपर मतलब क्या होता है, एक तरफ ऐसे स्लोप रहेगा, ठीक है, इस तरह का टेपर दिया हुआ है, डाया यहाँ कम यहाँ ज़्यादा, तो उसको हम किससे मेज़र करेंगे, टेपर रिंग गेज से। And caliper gauge, caliper gauge आप लोग जानते हैं कुछ इस तरह का बना होता है, ऐसा रहेगा वो, ठीक है, उससे भी हम लोग मेजरमेंट कर सकते हैं। थ्रेड प्लग गेज कैसा दिखता है देख लीजिए, इस तरह का दिखेगा, ठीक है, इससे हम लोग इंटरनल थ्रेड जो है वो मेज़र कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, what is the extreme permissible size within which the operator is expected to make the component. कौन सा एक चरम स्वीकृत माप है जिसके भीतर ऑपरेटर जो है से कोई चीज़ बनाने की आकांक्षा रखी जाती है। मान लीजिए किसी ऑपरेटर को आपने कोई काम दिया है तो आप क्या करेंगे, जैसे कोई भी चीज़ जब आप माप बनाते हैं, मान लीजिए कोई चीज़ आपको 25 सेंटीमीटर की बनानी है, कितना रखनी है, 25 सेंटीमीटर या 25 एम एम रखिए, जो भी आप चाहिए, ठीक है। बट आप ये कहते हैं कि यहाँ पे प्लस माइनस दो हो सकता है, यानी या तो ये 25 है, 25 और 2 ये 27 की भी बन सकती, 25 में से 2 गया ये 23 की भी बन सकती है। तो हम ऑपरेटर से क्या इच्छा रखेंगे, अगर इतनी छूट यहाँ पे दी गई है तो आप इसको 27 से 23 के बीच में रखिए, यानी जो साइज है ये मैक्सिमम लिमिट है, ये इसकी मिनिमम लिमिट है। तो हम क्या चाहेंगे, इसी जो लिमिट दी गई है इसी के बीच में उस माप को रखा जाए। तो यहाँ राइट आंसर क्या आ जाएगा आपका, लिमिट्स ऑफ साइज। हम चाहेंगे कि वो जो साइज की लिमिट है उसके अंदर ही उस चीज़ को रखे, किसी भी जो प्रोडक्ट को या कंपोनेंट को बना रहा है उसमें। हो सकता है पीडीएफ में आपको नॉमिनल साइज मिले तो ये बिल्कुल गलत है। एक्चुअल साइज वो होता है जो फाइनली बन के आएगा, और बेसिक साइज वो होता है जो 25 प्लस माइनस 2 किया ना आपने, ये 25 यहाँ पे बेसिक साइज है। अब हो सकता है वो 27 बन के आए, हो सकता है वो 23 बन के आए, हो सकता है वो 26 बन के आए, हो सकता है वो 24 बन के आए, सारे एक्सेप्टेबल रहेंगे। जो साइज बन के आएगा वो एक्चुअल साइज होगा। ये 25 आपका मूलभूत साइज है, आधारभूत या बेसिक साइज है, ठीक है। एंड जो लिमिट्स ऑफ साइज है इतने सारे हैं, इसमें से कुछ भी बना सकता है, वही हमारी एक्सपेक्टेशन रहेगी ऑपरेटर से, ठीक। समझ में आ गया होगा यहाँ पे।
अगला क्वेश्चन है, what the size of component by actual measurement after it is manufactured. देखिए वही क्वेश्चन आ गया, जो एक्चुअल मेजरमेंट है उसे हम क्या कहेंगे, एक्चुअल साइज कहेंगे। मैक्सिमम जो जाएगा, जैसे अभी हमने एग्जांपल दिया ना 25 प्लस माइनस दो, तो 27 मैक्सिमम माप हो गई, 25 में से 2 गया 23 मिनिमम माप हो गई। जो बन के आया, अब वो 26 भी आ सकता है 24 भी आ सकता है, वो एक्चुअल माप हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। तो ये होता है आपका एक्चुअल मेजरमेंट यहाँ पे कि जो उत्पादन के बाद भाग का वास्तविक माप आएगा उसे हम लोग एक्चुअल साइज कहेंगे। अगला क्वेश्चन है, a dimension is stated as 25 plus minus point zero two M M in a drawing, what is the tolerance. अब टॉलरेंस आपको यहाँ पे बतानी है, तो टॉलरेंस क्या होता है? टॉलरेंस होता है आपका मैक्सिमम साइज जो आपका आए एंड मिनिमम साइज, इन दोनों का जो एल्जेब्रिक डिफरेंस होता है उसे हम लोग कहते हैं टॉलरेंस। अब इसका मैक्सिमम साइज क्या होगा? मैक्सिमम साइज होगा 25 में आप पॉइंट जीरो टू ऐड कर दें, ठीक है। मिनिमम साइज क्या होगा? 25 में से आप पॉइंट जीरो टू घटा दें, तो पॉइंट जीरो टू घटाएंगे तो क्या आएगा, चौबीस दशमलव नौ आठ। इसमें से क्या करिए, जो मिनिमम साइज है चौबीस दशमलव नौ आठ घटा दीजिए, तो आपको क्या मिल गया, आपको मिल गया point zero sorry point zero four. तो जो पॉइंट जीरो फोर एम एम है यही आपका क्या है, टॉलरेंस है, छूट है, ठीक है। क्या है, पॉइंट जीरो फोर आपका टॉलरेंस है। तो तरीका यही है, आप मैक्सिमम साइज निकालिए, आप मिनिमम साइज निकालिए, हो सकता है दोनों प्लस में ही रहे, ठीक। तो जो मैक्सिमम में से मिनिमम घटा दीजिए वही आपका टॉलरेंस आएगा। या दूसरा तरीका यह भी होता है, जब यहाँ पे प्लस माइनस रहे, जो यही है ना, इसको आप क्या करिए यहाँ पे जोड़ दीजिए, तो आपको मिल जाएगा क्या टॉलरेंस आ रहा है। अगला क्वेश्चन है, how do identify high spots while scraping. अगर आप कहीं स्क्रैपिंग करने जा रहे हैं, मान लीजिए इस तरह का आपके पास कोई एक सरफेस है, इस पे आपको स्क्रैपिंग करनी है। अब स्क्रैपिंग आप वहीं वहीं करेंगे जहां आपको कुछ उभरी हुई सरफेस दिखेगी। इसे आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? तो इसे आइडेंटिफाई करने के लिए क्या करते हैं हम लोग, प्रूसियन ब्लू का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? प्रूसियन ब्लू का। अगला क्वेश्चन है एक सौ छाछठ number, what is the smaller of the two limits of size. आकार की जो दो सीमाएं हैं उसमें से छोटा कौन सा है? एक्चुअल साइज है, मैक्सिमम लिमिट ऑफ साइज यानी आकार की जो अधिकतम सीमा वो है, आकार की न्यूनतम सीमा है, या आकार की सीमा है। तो ऑब्वियस सी बात है सबसे छोटा क्या रहेगा दो लिमिट्स में, जो आपकी न्यूनतम सीमा होगी वो आपका क्या रहेगा, सबसे छोटा रहेगा। जैसे हमने पीछे एग्जांपल दिया था ना 25 और प्लस माइनस दो, तो 25 दो 27 और 25 में से 2 गया 23, तो 23 आपकी क्या हो गई, न्यूनतम सीमा, यही आपका छोटी साइज है। अब ये क्वेश्चन आता है यहाँ पे, what the name of the lathe specification of marked as X. ये एक ऐसा क्वेश्चन है कि यहाँ तो पूछा ही जा रहा है, इसके बहुत सारे स्पेसिफिकेशन आपसे कई सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि जो एक्स के रूप में मार्क है ये क्या है, लेंथ ऑफ the bed यानी बेड की लंबाई है, centre height of the lathe, lathe की सेंटर हाइट है, लेंथ बिटवीन सेंटर, सेंटर के बीच की लेंथ है, या वर्क डायमीटर यानी मैक्सिमम क्या डायमीटर का वर्क यहाँ पकड़ पाएंगे।
तो ध्यान दीजिए, ये है आपका यहाँ पे लेंथ बिटवीन सेंटर्स। अब इसके और सारे पार्ट्स के भी नाम देख लेते हैं। जैसे देखिए ये हो गया आपका लेंथ बिटवीन सेंटर्स। अगर बेड लेंथ की बात करें तो ये पूरा आपका हो गया इसका बेड का लेंथ, ठीक है, जो यहाँ पूछ रहा है लेंथ ऑफ the bed कौन सा रहेगा। अगला एक पूछ रहा है centre height of the lathe, तो ये जो है ना यहाँ से यहाँ तक की हाइट को हम लोग सेंटर हाइट बोलते हैं। एंड वर्क डायमीटर मतलब इसमें आप जो चक है इसका, इसमें कितने डायमीटर तक का वर्क पीस आप पकड़ सकते हैं, वो होता है इसका वर्क डायमीटर। और भी पार्ट्स हैं उन्हें आप देख सकते हैं, जैसे बी देखिए क्या है, बेड लेंथ है। सी आपका क्या है, सेंटर लेंथ है, ठीक। डी आपका क्या है, यहाँ पे देखें डी क्या है, स्विंग डायमीटर ओवर बेड, ठीक, कितना डायमीटर यहाँ पे स्विंग हो सकता है। एंड ये आपका क्या है, सेंटर हाइट है, आर जो यहाँ पे दिखाया गया, इसे हम लोग लेग बोलते हैं। ये आपका कैरेज होता है, ये बेड होता है, इसे हम लोग टेल स्टॉक बोलते हैं, ये हमारा हेड स्टॉक होता है, ठीक है। कैरेज के भी बहुत सारे पार्ट होते हैं जो हम लोग अभी आगे देखेंगे। तो I hope यहाँ समझ में आया होगा आपको अच्छे से ये। आगे अभी कैरेज वाला portion, what the name of the part marked X in the lathe carriage. ये लेथ कैरेज है आपका, इसमें एक्स के रूप में पार्ट जो मार्क है उसका आपको नाम बताना है। पहले एक्स वाला पार्ट क्या है उसको देख लेते हैं, फिर बाकी पार्ट्स के नाम यहाँ पे देखेंगे। तो एक्स वाला जो पार्ट है इसे हम लोग कहते हैं टॉप स्लाइड। क्या बोलते हैं, टॉप स्लाइड। अब अगर एक एक पार्ट का यहाँ पे हम लोग नाम देखना चाहें, ठीक है, तो ये जो पोर्शन ना पूरा, इसको हम लोग बोलते हैं एप्रन। क्या बोलते हैं, एप्रन बोलते हैं, ठीक। ये आपका लीड स्क्रू रहता है, ये आपकी फीड रॉड होती है, ये उनके लीवर्स हैं ऑपरेट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर है आपका। एंड इसके बाद अगर यहाँ बात करें तो ये आपकी एक क्रॉस स्लाइड रहती है, ठीक है, यहाँ पे एक क्रॉस स्लाइड भी आपकी है। एंड ये एक जैसा आपको ये दिख रहा है पोर्शन, ये वाला जो पोर्शन दिख रहा है, इसे हम लोग कहते हैं सैडल। क्या कहते हैं, सैडल कहते हैं, ठीक। फिर इस पर आपको टूल पोस्ट दिख जाएगा, ठीक, या इसका आपको पार्ट यहाँ अगर हम दिखाई दें एक बार, देखिए ये क्या है, एप्रन हैंड व्हील है, जो फीड डायल आपका फीड डायल है, ठीक है। ये आपका एप्रन है जिसे हमने बताया। यहाँ पे ये क्रॉस फीड हैंड व्हील है, ये आपका माइक्रोमीटर डायल है, ये आपकी टॉप स्लाइड है जिसका यहाँ बात किया जा रहा था ना, ये क्या है आपकी टॉप स्लाइड है, ठीक। ये सैडल है जो मूव करेगा पूरा, ये सैडल आपका, ठीक है। इसे हम लोग बोलते हैं क्रॉस स्लाइड। जो टॉप स्लाइड के आपको नीचे दिख रही है ना, ये है आपका क्रॉस स्लाइड। ये सबसे ऊपर आपको क्या दिख जा रहा है यहाँ पे, टूल पोस्ट दिख रहा है, ठीक है। तो ये सब आपके कैरेज के यहाँ पे पार्ट होते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, what the merit of three jaw chuck in the lathe machine. एक लेथ मशीन में जो तीन जबड़े वाले चक हैं उनका मेरिट क्या है। मेरिट मतलब क्या होता है, उनका फ़ायदा बेसिकली क्या है, उनका एडवांटेज क्या है यहाँ पे। तो थ्री जॉ चक का सबसे बड़ा एडवांटेज होता है कि इसमें जो वर्क है ना वो आप आसानी से सेट कर सकते हैं। सेल्फ सेंटरिंग जॉ होता है इसका, मतलब आप पकड़ लेते हैं तो सेल्फ सेंटरिंग उसमें रहेगी। तो ये इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है, ठीक है। दूसरा यहाँ पे अब देखिए, run out can not be corrected, क्योंकि ये सेल्फ सेंटरिंग, इसमें आप अगर कोई रन आउट आ जाता है तो उसे आप करेक्ट नहीं कर सकते, ये इसका डीमेरिट है।
अगला only round and hexagonal component can be held, यानी सिर्फ गोल और हेक्सागोनल कंपोनेंट को आप इसमें पकड़ सकते हैं, तो ये भी इसका एक डीमेरिट होता है, किसी और शेप का अगर मटेरियल है उसे आप पकड़ नहीं सकते। एक ही इसका मेरिट है, क्या है कि जो वर्क है वो ऑटोमेटिकली आप सेट कर सकते हैं, सेंटरिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती, सेल्फ सेंटरिंग होते हैं थ्री जा चक, ठीक है, तीन जबड़े वाले चक। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, what the name of the part marked as X. ये एक्स के रूप में पार्ट जो मार्क है ये है आपका एक्चुअल में जो लेथ मशीन का जिसमें आप टूल पकड़ते हैं, ठीक है। तो इसका आपको नाम बताना है, जो एक्स वाला पोर्शन है ये क्या है, ये चक है, ठीक है। लेथ मशीन का क्या है, चक है। तो एक्स वाले पोर्शन का नाम बताना है, तो एक्स वाला पोर्शन जो है उसे हम लोग कहते हैं क्राउन व्हील, जिसमें स्पाइरल टाइप का ये आपको स्पाइरल इस तरह से यहाँ पे थ्रेड टाइप का आपको दिखेगा, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, क्राउन व्हील। यहाँ पे इसके भी पार्ट्स आप देख सकते हैं, ठीक है। जैसा हमने बताया ना स्पाइरल ग्रुप्स यहाँ पे कटे होते हैं, तो उसी को हम लोग यहाँ क्राउन व्हील कहते हैं। अब आप अगर निमी पीडीएफ में देखेंगे तो आपको ये वाला ऑप्शन मिलेगा नहीं, इसको हमने आपके लिए अलग से यहाँ पे इंसर्ट किया है। हो सकता है जो एग्जाम में क्वेश्चन आए उसमें सारी चीज़ें सही रहें, ठीक है। यहाँ पे दिखाया गया है इनर चक ग्रिपिंग है, ये आउटर चक की ग्रिपिंग फेस है, ठीक है। ये थर्ड चक जा है जो अटैच पॉइंट थर्ड चक आप यहाँ पे अटैच करेंगे, ठीक है। दो चक आपके पहले से यहाँ पे लगे हुए हैं। तो ये सारी ये रोटेशन पॉइंट है जिससे आप जो है जा की ओपनिंग को एंड क्लोजिंग को क्या कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। एंड उसी में आपको ये स्पाइरल वाला पोर्शन दिख जाएगा जिसमें ग्रुप कटे हैं, जिसे हम लोग क्राउन व्हील कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका यहाँ पे। एंड इसका आंसर आपको एक्सटर्नल जबड़ा यहाँ पे दिखा रहा था जो कि गलत है, ठीक है। तो इसको आप लोग अच्छे से एक बार देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, what the demerit of four jaw chuck. चार जबड़े वाले जो चक हैं उनका डीमेरिट क्या है? डीमेरिट मतलब नुकसान एक तरह से, क्या मतलब क्या उसमें ऐसा नहीं हो सकता है। तो जॉज आर रिवर्सिबल, तो ये तो आपका मेरिट हो गया कि जॉ आप उलटने योग्य हैं। दूसरा है irregular shape job can be held, अनियमित आकार के भी जॉब पकड़ सकते हैं, ये भी इसकी मेरिट है, अच्छी बात है। Heavy cuts can be given, heavy cut भी इसमें दिए जा सकते हैं क्योंकि आप जो पकड़ते हैं फोर जा चक में काफ़ी फर्म, काफ़ी मतलब रिजिड पकड़ होती है, तो उसमें आप हैवी कट्स वगैरह भी दे सकते हैं। ऑप्शन डी है छोटे और फिनिश जॉब को नुकसान होता है, ये यहाँ पे इसका डिमेरिट है। जो छोटे जॉब होते हैं, फिनिश जॉब होते हैं, उनको इसमें आप नहीं पकड़ सकते। अगर पकड़ भी रहे हैं तो इस तरह से उसमें फिनिशिंग जॉब है तो उस पर नुकसान थोड़ा सा आपका हो सकता है, डेंट वगैरह आ सकते हैं, तो वो इसका एक डिमेरिट यहाँ पे है। ये ऑप्शन भी आपके पीडीएफ में ऐड नहीं था, इसे हमने अलग से आपके लिए ऐड किया है यहाँ पे। तो राइट आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर डी। एक सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन है। लास्ट में एक क्वेश्चन आपके लिए बोनस है जो हर पार्ट में रहता है, शायद मैं बताना शुरुआत में भूल गया, वो प्रीवियस पार्ट से हमने लिया, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर करना है। एक सौ बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, which type of rake angle make slope from the front towards back of the tool. ये हिंदी में थोड़ा सा यहाँ पे गलत है, इसे आप इग्नोर कीजिएगा, हम हिंदी समझा देते हैं आपको।
यहाँ बोल रहा है किस टाइप का रैक एंगल जो है उसका जो स्लोप है वो फ्रंट से लेके बैक की तरफ रहता है, जबकि यहाँ पीछे की ओर सामने तक लिख रहा है तो ये गलत है, मतलब फ्रंट से स्टार्ट होता है एंड बैक की तरफ रहता है, तो वो रेक एंगल क्या कहलाएगा? End rake angle, side rake angle, negative rake angle या पॉजिटिव रेक एंगल। तो ऐसे एंगल को हम लोग पॉजिटिव रेक एंगल कहते हैं। यहाँ पे आपको दिखा देते हैं तीनों एंगल। देखिए जैसे ये टूल है, फ्रंट से अगर ये एंगल बना पीछे की तरफ तो ये क्या हुआ आपका पॉजिटिव रेक एंगल, ठीक। यहाँ पे ये है एंड आपका एंगल किधर बना है, बैक साइड में बना, तो उसे हम लोग क्या कह रहे हैं, नेगेटिव रैक एंगल है। एंड जब यहाँ जीरो है रैक एंगल, ये सीधा है एकदम, तो इसे हम लोग जीरो रैक एंगल कहते हैं, ठीक। तीन तरह का यहाँ पे एंगल आपको देखने को मिल गया इस तरह से। अगला क्वेश्चन है, what will be the effect if the carriage is not locked while facing. आप फेसिंग ऑपरेशन कर रहे हैं एंड कैरेज को आपने लॉक नहीं किया तो क्या प्रभाव पड़ेगा? करेक्ट फेस आएगा, सही फेस आएगा, कन्वेक्स फेस आएगा, कंकेव फेस आएगा या केंद्र में एक पिप छोड़ देगा वो। देखिए अगर आपने फेसिंग करते टाइम कैरेज को सही से नहीं पकड़ा तो आपका जो फेस आएगा ना वो कुछ कन्वेक्स फेस टाइप का आएगा। जैसे देखिए फेसिंग ऑपरेशन क्या, मान लीजिए इस तरह का कुछ है, आपने एक छड़ ली, उसकी फेसिंग आपने की, तो इस तरह से मान लीजिए उसको आना है, ठीक। अब कन्वेक्स मतलब क्या होता है, उत्तल। तो अगर आपका कैरेज सही से लॉक नहीं है तो क्या होगा, जब आप कटिंग कर रहे हैं ना, वो कटिंग होते होते फिर कैरेज आगे सरक जाएगा, ठीक से आपने लॉक नहीं किया एंड इस तरह का कुछ शेप आ जाएगा, कन्वेक्स शेप जिसे कहते हैं, एंड ये आपका फेसिंग सही नहीं होगा। उसी यहाँ अगर कंकेव फेस की बात करें तो कंकेव फेस आपका कैसा होगा, कुछ इस तरह का फेस आपका आ जाएगा, तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, कंकेव फेसिंग है। मतलब आपने उस टाइम पे मान लीजिए आपका टूल जो है सही से, टूल अगर आपने सही से नहीं लॉक किया तो उस केस में आपकी कंकेव फेसिंग भी यहाँ पे आ सकती है। एंड अगला एक केंद्र में पिप छोड़ देता है, तो अगर आपने सेंटरिंग सही से नहीं की है, जो सेंटर है आपका वो सही से नहीं है टूल का, उस केस में क्या होगा ना, बीच में ऐसे एक छोटा सा पोर्शन छूट जाएगा जिसे बोलते हैं केंद्र में एक पिप छूट जाएगा, तो ये भी दोष आपका हो सकता है। तो फिलहाल अगर आपने कैरेज को लॉक नहीं किया तो कैसा फेसिंग आ सकता है, कन्वेक्स फेसिंग आपका आ सकता है, ये एक प्रभाव पड़ सकता है फेसिंग करते समय। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, what the name of the operation carried out in turning to remove burr and sharpness from the edge of component. यानी कंपोनेंट के किनारे से शार्पनेस, ठीक है, तीखापन, शार्पनेस जिसे कहते हैं, और एज मतलब किनारे, तीखेपन को हटाना और शार्पनेस को हटाने के लिए जो ऑपरेशन करते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे ग्रूविंग कहते हैं, उसे चैम्फरिंग कहते हैं, उसे स्टेप टर्निंग कहते हैं या उसे प्लेन टर्निंग कहते हैं। तो उसे हम लोग कहते हैं चैम्फरिंग, ठीक है। जो किनारे होते हैं ना, कई बार आपने देखा होगा, जैसे आपने ये कर लिया, ठीक है, टर्निंग ऑपरेशन, फिर किनारे आप कुछ इस तरह से जो है चैम्फर बना दिए जाते हैं। क्या बना दिए जाते हैं?
ऐसे चैम्फर बना दिए जाते हैं, ठीक, एक एंगल पे, तो इसे हम लोग चैम्फरिंग कहते हैं। ग्रूविंग होता है कि आपने इस तरह से कुछ बनाया, फिर आप इसमें इंटरनल कुछ इस तरह का ग्रूव अगर कट कर रहे हैं, इसे हम लोग ग्रूविंग कहते हैं। स्टेप टर्निंग की बात करें तो ये मान लीजिए कुछ इस तरह का कंपोनेंट है, अगला इस तरह का है, अगला पोर्शन इस तरह का, इसे हम लोग स्टेप टर्निंग कहते हैं। एंड प्लेन टर्निंग मान लीजिए आपको 20 एम एम डायमीटर का कुछ दिया गया एंड बोला गया इसे 18 एम एम का कर दो, तो वो होता है आपका प्लेन टर्निंग, ठीक है। तो ये यहाँ पे चार ऑपरेशन है, चैम्फरिंग ऑपरेशन यहाँ पे राइट आंसर होगा आपका। अगला क्वेश्चन 175 number, find out the spindle speed for turning dia 40 M M cast iron rod if the cutting speed is 15 metre per minute. यानी 40 एम एम के ढलवा लोहे रॉड को टर्निंग करने के लिए स्पिंडल की आपको गति ज्ञात करनी है यदि काटने की गति 15 मीटर प्रति मिनट है। चार ऑप्शंस हैं, बट ऑप्शन के पहले हम लोग इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। फार्मूला होता है आपका, ठीक है, फार्मूला आपका v is equal to होता है आपका pi D N, v is equal to pi D N upon thousand, ठीक है। जहाँ v क्या है आपकी दी गई है वेलोसिटी ना, 15 मीटर पर मिनट कटिंग स्पीड आपको दी गई है। एन आपको निकालना है, क्या निकालना है, स्पिंडल की गति एन आपको निकालना है। तो इसी फॉर्मूले को अगर हम पक्षांतर कर लें तो क्या बन जाएगा, N is equal to V into thousand upon pi into D, ये बन जाएगा। वी आपको क्या पता है 15 है, ये है 1000, ठीक है, पाई का मान बाईस बटे सात होता है तो बाईस यहाँ आ जाएगा, एंड डी का मान कितना दिया है 40, जो बाईस बटे सात था सात यहाँ पे आ गया। कट कर देते हैं, ये हो गया 25, 25 गुणे पंद्रह गुणे सात आप करेंगे तो आपको मिलेगा ये 2625 बटे नीचे क्या है 22। इसको अगर आप भाग दे देंगे तो आप पाएंगे 119.3 आपका आंसर आ जाएगा। भाग दे के एक बार आप लोग देख लीजिएगा। राइट आंसर क्या हो गया आपका 119.3 आरपीएम, ये आपकी आ जाएगी स्पिंडल की गति। तो ये हो गया 175 क्वेश्चन। वीडियो शायद इस बार थोड़ा सा लंबा बना, बट आई होप आपने अच्छे से समझा भी होगा इन 25 क्वेश्चंस को। अब बारी आती है आपके बोनस क्वेश्चन की। क्वेश्चन है what the expression of thirty H seven oblique G six, ये क्या है? फिट को अभिव्यक्त कर रहा है, लिमिट को कर रहा है, डेविएशन को कर रहा है या टॉलरेंस को कर रहा है। जो भी राइट आंसर आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ में चैनल पे जरूर जुड़ जाइएगा, जिससे आपको जॉब की अपडेट के साथ साथ पढ़ाई की वीडियोज़ भी हमेशा यहाँ पे मिलती रहेगी। Thank you very much. मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में।